जब कभी घर पर आ जाते हैं अनप्लानेड guest तो हम हक्के बक्के से रह जाते हैं। घर पर कोई ऐसी सब्ज़ी हो जिसे हम बनाएँ, पनीर ना हो या फिर कोई ऐसी सब्ज़ी जिसे हम बना ना पाएँ तो ऐसे मैं आज ज़बरदस्त सी रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ, पंजाबी छोले और आलू की। सिंपल रेसिपी आसान है, लेकिन अलग तरीके से हम आज बनाने वाले हैं। नमस्कार फ्रेंड, मैं हूँ संगीता और आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपकी अपनी रसोई में। आशा करती हूँ आज की रेसिपी आपके लिए हेल्पफुल होगी। और यदि रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा इसे फैमिली और फ्रेंड के साथ भी शेयर करें। बना लेते हैं। इसके लिए हमें चाहिए, यहाँ पर मैंने kabuli chana लिए हैं। सिंपल से अपनी कटोरी का यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे। मैंने एक कटोरी यहाँ पर kabuli chana ले लिए हैं। छोटे बड़े जैसे भी साइज़ में हैं, इनको हम लेंगे। हमें चाहिए यहाँ पर गर्म पानी, यानी कि खौलता हुआ पानी चाहिए। जब तक हम आगे के प्रोसेस करते हैं तब तक हमारे छोले भीग कर तैयार हो जाएंगे। इनको हम भिगाने के लिए रख देते हैं। छोलों को किसी खुले बर्तन में भिगा लीजिएगा और कवर कर लीजिएगा पूरी तरीके से। पानी की मात्रा कम नहीं होनी चाहिए। यहाँ पर मैंने प्याज और लहसुन भी छील लिया है। प्याज को मैंने तीन mediam साइज़ के यहाँ पर बारीक से कट कर लिया है। इतना इसको ज़्यादा बारीक कट करने की कोई आवश्यकता नहीं, क्योंकि हम इसको ग्राइंड करने वाले हैं तो थोड़ा सा रफली भी आप कट करोगे तो भी चलेगा। ग्राइंड आसानी से हो सकते हैं। यहाँ पर मैंने एक बड़ी सी गांठ लहसुन की भी ली है। हमें ध्यान ये रखना होगा कि जो प्याज और लहसुन होता है इसका स्ट्रॉन्ग फ्लेवर होता है, तो इसको हमने अलग ही ग्राइंड करना है, यानी कि और मसालों के साथ ग्राइंड नहीं करना है। प्याज में मॉइस्चर होता है तो इसमें पानी डालने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। अब वैसे भी हम इसको हल्का सा भूनेंगे तो इसलिए हमें पानी की बिल्कुल भी यहाँ पर इस्तेमाल नहीं करना है। इसको हम एक कटोरी या प्लेट पर निकाल लेते हैं। इसको हमने ग्राइंड कर लिया है। अब हम इसी ग्राइंडिंग जार में यहाँ पर और चीज़ों को भी ग्राइंड कर लेते हैं। तो जैसे छोले होते हैं या फिर राजमा होते हैं, इसमें टमाटर जब दो तीन अच्छे से पड़े ना तब तक इसमें स्वाद नहीं आता है। तो हमें चाहिए यहाँ पर दो से तीन टमाटर। तो मैंने तीन mediam साइज़ के टमाटर लिए हैं। ऊपर का जो पोर्शन होता है टमाटर का उसको हम हटा लेंगे और इस तरीके से मोटे टुकड़ों में हम कट करेंगे। यहाँ पर मैंने बड़े साइज़ का एक टुकड़ा यहाँ पर अदरक का भी लिया है, इसको भी इस तरीके से कट करके डालेंगे। ग्राइंड करने में आसानी हो जाती है और एक लिए ग्राइंड होते हैं। साथ में मैंने यहाँ पर कुछ काली मिर्च और लौंग भी लिए हैं, तो इसको भी हम ग्राइंड कर लेते हैं। मैंने थोड़ा सा जब मैं यहाँ पर मिर्च साबुत मिर्च भून रही थी तो मैंने आधी चम्मच यहाँ पर साबुत वाला जीरा भूना है। जीरा आप ज़रूर से इस तरीके से भून कर डालोगे तो आपको अलग अलग फ्लेवर आता है। साथ में कश्मीरी लाल मिर्च भी मैंने फ्राई करके ही डाली है, सात से आठ थी। और इसका यहाँ पर तीखापन कम होता है और कलर ये बहुत ज़बरदस्त देते हैं। टमाटर डाल देते हैं, इसको हमने बिना पानी का ही ग्राइंड किया है। देखिए कितना ज़बरदस्त यहाँ पर कलर आता है। जो हमारी कश्मीरी लाल मिर्च होती है बिना कलर का भी। तो स्पेशल तो आपको यहाँ पर ये रेसिपी लगेगी।
तो हम छोले बना रहे हैं, छोले तो हमारे भीग गए हैं। आलू मैंने यहाँ पर थोड़े से बॉयल कर लिए थे, यानी कि पाँच मीडियम साइज़ के मैंने आलू भी बॉयल किए इसके छिलके हटा लिए, थोड़े से ठंडे हो गए हैं। गर्म पानी डालने से छोले एकदम से भीग जाते हैं तो सो कर लेते हैं पानी को। तो ये साइज़ में काफ़ी बड़े हो गए हैं। आलू का हमने छिलका हटा लिया है और ये छोलों का पानी हटा लिया है। इतने आलू हम यहाँ पर नहीं डालेंगे, जितना हमें आवश्यकता पड़ेगी उतने यहाँ पर डालेंगे। तो चलते हैं गैस की तरफ़ और बनाते हैं यहाँ पर छोले का प्रोसेस करते हैं। यहाँ पर मैंने लाल मिर्च और थोड़ा सा जीरा फ्राई किया था, तो इसी में मैं डाल दूँ यहाँ पर देसी घी, दो बड़ी चम्मच के बराबर देख सकते हो आप। देसी घी आप ज़रूर से देसी घी का ही इस्तेमाल करें, ना हो तो बटर इस्तेमाल कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। साथ में साबुत जीरा डाल देते हैं। एक ही ले रही हूँ मैं यहाँ पर तेज़ पत्ता, बस एक खड़े मसाले हम फ्लेवर के लिए डाल रहे हैं। दो बड़ी वाली इलायची यानी कि का, काली वाली जो बड़ी इलायची आती है उसका इस्तेमाल करेंगे। दो छोटे से टुकड़े मैंने दालचीनी के भी डाल लिए हैं और इनको हल्का सा भुनने के बाद हम यहाँ पर डाल देते हैं प्याज और जो लहसुन हमने यहाँ पर ग्राइंड किया था फर्स्ट में उसको डाल देते हैं। बस गैस का फ्लेम हमने मध्यम पे कर देना है और हल्का सा इसका कच्चापन निकालना है। जैसे इसका कच्चापन चला जाए एक दो मिनट तो हमने यहाँ पर लगेगा इसको इस तरीके से भूनने में। और इसको आप गैस का फ्लेम कम में ही भूनिएगा। अब हम इसमें डालेंगे बाकी के टमाटर वगैरह सारी चीज़ें जो हमने यहाँ पर ग्राइंड की थी, इसको भी डालेंगे। थोड़ी देर इसको इस तरीके से चलाएँगे, ज़्यादा इसको हमने भूना नहीं, इसमें ऐड करेंगे हम सूखे मसाले, तब तक थोड़ा सा हम इसको भून लेते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर ऐड करेंगे नमक, स्वाद अनुसार यहाँ पर नमक डालेंगे। हमने छोले भिगाते टाइम भी नमक का इस्तेमाल नहीं किया है, तो मैं यहाँ पर एक चम्मच के बराबर या छोटी छोटी चम्मच के बराबर नमक ले रही हूँ। हल्दी पाउडर डालेंगे, साथ ही में मैं ले रही हूँ यहाँ पर छोले मसाले थे मेरे पास तो इसका इस्तेमाल कर रही हूँ। कोई सा भी किचन किंग मसाला या नॉर्मल मसाला भी ले सकते हो। यहाँ पर हम डालेंगे अमचूर पाउडर, थोड़ी सी चीनी स्वाद को बैलेंस करने के लिए। चीनी का इस्तेमाल आप ज़रूर से कीजिएगा छोले बनाते हो या फिर राजमा वगैरह, थोड़ा सा भरे एक चुटकी लो लेकिन ज़रूर से ऐड कीजिएगा जब आप यहाँ पर अमचूर डाल रहे हो, इससे स्वाद अच्छा आता है, एक अलग प्रकार का टेस्ट आ जाता है, मसालों का स्वाद भी बैलेंस हो जाता है। तो इसमें आलू जो हमने यहाँ पर बॉयल किए थे, बस इनको हमने कट नहीं करना, हाथों से थोड़ा सा बस इस तरीके से आप यहाँ पर थोड़ा सा तोड़ दीजिएगा, ज़्यादा इसको हमने बारीक बिल्कुल भी नहीं करना है। थोड़े से चंक से रहने चाहिए। जब हम यहाँ पर छोलों को यहाँ पर सर्व करेंगे तो थोड़े से चंक्स आलू के दिखने चाहिए। बस मैंने दो ही आलू का यहाँ पर इस्तेमाल किया है, बाद में भी हम इसमें ऐड भी कर सकते हैं। बस आलू के साथ आलू और जो ये छोले हैं ना, इनको अच्छे से मिला लेंगे, सारे मसाले इनमें अच्छे से मिल जाए तब तक हमने पानी ऐड नहीं करना, बस अच्छे से इनके साथ यहाँ पर मसालों को मिला लेते हैं। बस कभी कभार ऐसे होता है ज़्यादा मसाले नहीं भी रहते, सिंपल से आप सब्जी बना लेते हो तो उसका अच्छा सा फ्लेवर आता है। घी में जो हमने इसमें तड़का लगाया है मसालों का फ्लेवर तो आएगा ही, एक अलग तरीके की रेसिपी भी हमको मिल जाती है और खाने का टेस्ट भी अलग आ जाता है। छोलों में अच्छा सा मसाला की कोटिंग हो गई है। पानी इसमें ऐड करेंगे, पानी इतना डालना है ताकि हमारे छोले हैं वो भी इतने यहाँ पर डूब जाए, यानी कि कवर हो जाए। इसे ज़्यादा पानी का इस्तेमाल नहीं करेंगे। वैसे भी छोलों की मात्रा यहाँ पर ज़्यादा हो गई है, आलू की मात्रा मैंने कम करी है, चाहे तो आप बाद में ऐड कर सकते हो। अब हम इसमें ढक्कन लगाएंगे।
और एक सीटी हम हाई फ्लेम पे आने देंगे, उसके बाद तीन सीटी यहाँ पर मध्यम या लो पे आप आने दीजिएगा। इससे क्या होगा, छोले आपके बराबर से पकेंगे। तो बस चार सीटी इसमें आ गई थी, एक सीटी मैंने हाई फ्लेम पे लगा ली थी और तीन सीटी यहाँ पर मध्यम पे कर दी थी। तो देखिए अपने आप ही इसको ठंडा होने दीजिएगा, इसकी सीटी हमने ज़बरदस्ती से नहीं निकालनी है। अक्सर हम क्या करते हैं जल्दबाजी में, जैसे प्रेशर कुकर ने सीटी मारी तैसे हम थोड़ी देर बाद इसकी सी गैस निकालने लगते हैं। ऐसा नहीं करना चाहिए, बल्कि इसको अपनी स्टीम में यहाँ पर पकने देना चाहिए। अपने आप ही जब ये ठंडा होता है तभी हमें इसकी स्टीम खोलनी चाहिए, तो रिजल्ट और भी अच्छा मिलता है। इसमें मैंने पूरी चार सीटी लगवाई है। अब हम इसका ढक्कन खोल लेते हैं और इसको यहाँ पर चेक भी कर लेते हैं। तो यहाँ इसका मतलब है छोले परफेक्ट बन के तैयार हैं। मैंने थोड़ी सी कसूरी मेथी को यहाँ पर तवे पे भून लिया था और इसको क्रश भी कर लिया। अब डाल देते ऊपर से, छोलों में ज़बरदस्त इसका स्वाद आता है, अच्छा फ्लेवर आता है। तो अलग अलग करके हमने एक साथ सारी चीज़ें नहीं डालनी है। ये तेज़ पत्ता हम यहाँ पर निकाल लेते हैं, इसकी अब कोई आवश्यकता नहीं है, सारे इसमें फ्लेवर आ गए हैं। तो जो हमारे छोले हैं बन के तैयार हो गए हैं। ऊपर से हम हरा वाला धनिया डाल देते हैं, गार्निश कर लेते हैं। तो थोड़ा सा यहाँ पर हरा धनिया डालेंगे और अच्छे से मिला लेंगे। चाहिए तो यहाँ पर आप ग्रेवी को और बढ़ा सकते हो, चाहिए तो ऐसे ही रख सकते हो। हमने जो दो से तीन यहाँ पर आलू बचा रखे थे, आप चाहे तो यहाँ पर डाल सकते हो उसको और थोड़ा सा ग्रेवी भी बढ़ा सकते हो। वैसे हमारे छोले ज़बरदस्त ऐसे बने हैं कि आप कहना कि इतने फ्लेवरफुल ये छोले लगते हैं और झटपट बन के तैयार भी हो जाते हैं। जितना समय दाल को बनने में लगता है उतने समय यहाँ पर हमारे छोले बन के तैयार हो जाते हैं। तो जब भी आ जाए अनप्लानेड guest तो, तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर से अपने लिए भी बनाकर देखिएगा, आपको बहुत अच्छी लगेगी। मेरे घर में बार बार इसी तरीके की कई रेसिपियाँ बनती रहती है। कभी मैं छोले भी इसी तरीके से बना लेती हूँ, कभी राजमा भी इसी तरीके से बना लेती हूँ, चित्रा राजमा जो कि जल्दी भीग जाती है। तो इस तरीके से आप भी बनाए कीजिएगा, तो बहुत अलग तरीके की सब्ज़ी भी मिल जाती है हमें, या छोले कह लीजिएगा। रेसिपी तो हमारी यहाँ पर बन के तैयार हो गई है, आप इसे इंजॉय करें। आशा करती हूँ आज की रेसिपी आपके लिए हेल्पफुल होगी। और यदि रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा इसे फैमिली और फ्रेंड के साथ भी शेयर करें। मिलते हैं एक ऐसी नेक्स्ट रेसिपी के साथ। अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much friend.